हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं CID, focus on high, Sony Entertainment Television Bar मतलब वो फोड़ी रफन्टाफ है, कॉंफिडेंट है, इंडिपेंडेंट है, और मैं बिल्कुल श्यांत सोब आपका चुप-चुप काम करने वाला अच्छा वैसे आप कुछ बता रहे थे आपका भी वाल अच्छी है वो, प्यारी सी और जैसे मैं सोचना हम बिल्कुल बैसी है वो लेकिन मेरी वाली तो खत्रों से खेलती है खत्रों से खेलती है? वो कॉप है, CID officer Good morning, sir. Good morning. Good morning, sir. Good morning. Good morning, sir. Good morning, sir. Good morning, sir. Sir, आप… आप ठीक तो है ना? हाँ, ठीक हो, क्यों? क्या हो? आप कुछ परेशान लग रहे हैं परेशान था? नहीं, ऐसे कोई बात नहीं, बस वो थोड़ा काम को लेगे सर्ण, मुझे बताईए ना मैं आपकी मदद कर देती हूँ नहीं, मैं मैं मैंनेज कर दूँगा वैसे सिधात कैसा है ठीक है, सर वस अपने काम में थोड़ा बजी है मैंने से बात की थी अच्छा लड़का है कफी कॉंविटेंट लगता है आज के जमाने का है हर चीज को लेकर काफी स्ट्रेट फोड़वड है वैसे तुमारी पैचान मतलब वो मारे रिष्टे में है या अब बस ऐसी जान पैचान होगी अचली बाबा के दोसका बेटा है तो बस अच्छे दोसका मेंच लीजे श्या मेरा वो लेटर पढ़ा तुमने जवाब नहीं दिया कौनसा लेटर साथ? वो जो मैं ने वो काम के सिलसिले में था वो वो काम हो गया अभी तो कोई बात नहीं अभी अभी तो अभी तो अभी तो आवशीत ने क्यों कहा के उसने लेटर दे दिया है अभी तो अभी तो फिसमेंट संसे लेटर टिकेट , टिकेट , है लो , tekrar क्योंप। टिकेट , टिकेट , पटिकेट , हेलो , टिकेट , एड। कर दिया मैंने पैसे निकाल, टिकेट ले लिया मैंने टिकेट, टिकेट लिया है कर दिया मैंने कितनी तेर से बैठा हुआ है बस में टिकेट ले यह देखो अचल, ठीक है अचल, ऊचल, बाश, आचल, अचल, टॅचल बाऐ, साब मुझे थोड़ा खिल्ट ला खिल्ट की की कर देखने दीजेगा बाई, साब प्लीज बैठने दीजे कि आये भाई सब आब यहां बैठीए कि उस जादा है नाटक इसका लगता बस इसके बाप की है मैं काफी पहले से देख रहा हूं हिला हुआ यह अरे एक सीट्टो मांगी थी ऐसे रियक्ट करा जैसे इसकी जाइदात मांग लियो हम Marshaisो हमक्या है कि अईसको एसे बढ़ने को झाई ऑसे घर से भार ही निकल ले देना चाहिए मिल्की खेड़की अली सीट्ट्शियों एइ पताने क्यों इलो गज़ भर निकलते हां आट जाइख थाके बाहर मुट्र काई थाकर करो ने दॉट entonces चुड़ो इसे, चुड़ो! चुड़ो! अरे, भाई, चुड़ाओ इसे! अरे, क्या होगे इसे? क्या-क्या तुमने? मार दे उसको! अरे, पुलिस को! बुलाओ, पुलिस को! कुलोगे इसका! अरे, पुलिस को! अरे, पुलिस को! अरे, यह वरुन है, गला गोड़ कर जान ली गई इसके! अजीब बात यह है कि इसका हत्यारा अर्विन, वहाँ सामने मारा पड़ा इसका खूण करने के बाद, वो भार भागा और सामने आती गाड़ी से टकरा गया वही मर गया इच्छा गाड़ी ना उड़ा दिया वह क्या था इनके बीच में? वड़ी छोटी सी बात थी से अर्विन उस खिड़की वाली सीट पे बैठा था तेरी यह वरुन चड़ा और इसने भी वहीं बैठने के लिए का अर्विन ने मना किया वरुन ने उसका मज़ा कोड़ा और बातों यह बातों में बात यहां तक पोच्च कई सर कमाल है इच्छोटी सी बात के लिए पून कर दिया दरहसल इस रूट पे यह ऐसी दूसरी वारदात है सर पहली बार में क्या वाता पहली बार का प्रादी विनोध सर गुस्से में आखे उसने एक आदमी की जान लेली फिर वहां की भीड ने जब उसको पगड़ना चाह तो वो भी कड़क की तरफ भागा और सामने आती काड़ी के सामने कूद गयो वो भी मर गया पुरिस ने का कि ये गुस्से में किया मॉर्डर है और अज़ते का कीस है पुरिस ने फाहिल बन कर दी अच्छा पारजला ये दोनों कौन लोग है ये अशर परोने कम्प्यूटर एंजिनियर सा और अर्विन देक नामी पतर काता सर कि कर आये अन्ध्या करवा रही है उसकी अट्मह गोडया चंब कंगो डी आथ माने किया नामाने पर इसकी बात में सचा ही है क्या क्या कह रहा है क्या पक्क्वास कर रहा है तुम सर यह सही कहरा सर सर इस रोड पर लगातार एक्सिडेंट होते रहे हैं लोगों का कहना है कि यह सब मंजीत की आत्मा करवा रही है इसलिए इस रोड को बंद कर दिया गया अब पिछले तीन महीने से चालू किया गया और यह सब होना शुरू हो गया इस सब अफवा है यह आम प्रॉग नहीं मानते हैं अप्टा करना होगा इनका अफ़े नाश को फ्वरेंसिक लेफ जवाद है अपर आप अब अब थिए सब्सक्राइब यह दूने अधिक दोने को जानते तक नहीं थे अजीब बात है कोई इससना अच्छाना की एक अजनभी को देवजा क्यों मारे का? काविन, हाजर काविन, इसकी मौत इंटरनल ब्रेडिंग के वज़े हुए दिमाग में काफी खून भर जाने के वज़े से लेकिन इसादा खून बहने की वज़ा क्या हो सकती है, सार जब यह बस से उतर कर साडक भाग रहा था, गाड़ी ने टक्कर मारी उसकी वज़े से लेकिन वहाँ लोगों ने बताया, मनने से पहले इसका सुभाव बदला था, सार यह और खुंकार हो गया था, इसका क्या कारन हो सकता है यह जरूर चौकाने वाला है, इस सुप्राइसिक एक बात है, इसकी किड्नी में जरासा इंफेक्शन तो हुआ था, लेकिन इसका, इसकी मौट से कोई लेना देना नहीं है सर, सर अब तो बात पक्कियोगी है सर, सर मन्जीत की आत्मा पाशान डोट पे मंडरा रही है सर आड में यह खून किया है, यह खून तुम्हें कुछ पता यह अभजीत का है? अभी तोग तो आफिस नहीं है, कल क्राइन स्पोर्ट से उनका फोन आया था, उसके बाद से उनका कुछ पता नहीं है कहां थे यार, तुम कब से फोन टाइकरा हूँ लगी नहीं था? पस गया था, फोन भी रूट गया यार, कभी चलता है कभी नहीं चलता है चलो वह चुणो, मुझे तुम्हें कुछ परिशनल बात करनी है मुझे भी तुमको कुछ बताना है, यार जोजी मुझे यार, मैंने श्रया को लेटर नहीं दिया क्या? सक्हाइर पुम ने तुम ने तुम तुम ने तुम ने तुम ने तुम ने उसे वह लेटर दे दिया? हाँ, कहा था लेकिन लेकिन यार वह खुछ, कुछ मजबूरी थी हैसे क्या मजबूरी चो तुम मुझे नहीं बता सके है बात कुछ ऐसी है यार कि क्या सार ये विनोथ की पुरानी केस फाइल मिल गई वह फाइल मिल गई अच्छा है ये विनोथ एंजीयो चलाता था बस्टॉप पे किसी बात पे एक आजमी से हाता पाई होई विनोथ बॉकला गया और उसने ये चोटी सी बात पे खोन कर दिया हाँ सर और जब लोग उसे पकड़ने के लिए उसके पीछे रास्ते पर भागे तो वो इक गाड़ी के सामने आ गया और उसने अपनी जान गवा दिया फिल्कुल इसी केस के तरीके से कमाल है एक मेने के अंदर एक जैसे दो केसे ये कोई संयोग नहीं हो सकते पुर्मी वो जो मन्जीत की अफ़वा फैली हुई है पार्षान गोट पे इसका क्या चक्कर कुछ पता किया? हाँ साथ कुछ साल पहले उस रोड पर मन्जीत नाम की अवरत का अक्सेंट हुआ था और वो मारी गई थी सर तब से ही अफ़वा फैली हुई है कोई गुनेगार उस अफ़ा का फाइदा उठा रहा है मुझे भी यही लगते है कहीं विनोत का और अर्विन का कोई संबंद तो नहीं पाशानोट चलते हैं वस बस्टॉप पे जहां से अर्विन ने बस पकड़ी थी यह अर्विन रोज इसी स्टॉप प्रड़ता दाना जी हाँ स्क्यूज मी स्क्यूज मी स्क्यूज मी एक मिनट लिगे हम लोग CID से हैं कल जो बस में हाथसा हुआ था उसके बारे में आम लोग से तोरी पुछताच करती है यह अर्विन है इसके बारे में कुछ पड़ा सकते हैं नहीं साप मैंने इसे कभी ने दिए अच्छा आप अधर सकते हैं इस आदमी के बारे में हाँ सर कली आदमी इस सीट पेठा था और वो अपने मुवाइल से कुछ फोटो क्लिक कर रहा था सर मगर अर्विन की बाड़ी पे या उसके आसपास हमें कोई फोन नहीं मिला था अच्छे से चेक किया था इस्क्यूज में जी पही हम से आईडी से हैं पारशान रोट पर कुछ दिन पहले मिस्टर विनोथ की मौत हुए थी उस सिल्सिले में आपसे कुछ पुष्टाश करनी है यह पूछिए क्या आपको लगता है कि अपनी मौत से कुछ दिन पहले विनोथ थोड़े चिज्ज्रे या गुसेल होगे देखे सर हमें खुद यखिन नहीं होता विनोथ सर जैसा शांत और सदल सभाव का इंसान गुस्से ओकर किसी का खून कर सकता है और उसके बाद खुद को खत्म कर सकता है अच्छा क्या उनकी कैसे के साथ दुष्मन ही थी? देखे इस बारे मैं तो मैं कुछ कह नहीं सकता लेकिन समा सुधार के काम में हर तरह के इंसानों से पाला पड़ता है कौन-कौन से मुद्द बर वो काम कर रहे है पीने के पालओ को लेको लोकल ओफिसर से लड़ रहे थी और दूसरा ओरतों को सगी सु रिकष्या देने का मुद्द बड़ हा था और उनने और और कुछ सर निकाली ऑल कंपनी के खिलाफ तेल में मिलावट के मुद्द को लेकर को ट में केस कीया था था शर ने निकॉली वाल कमोणी? ओके, थैंक यू अमने यह पता करना होगा कि अर्विंद कौन से मुद्धे पर काम कर रहा था वो सकता है विनोध और अर्विंद एक ही मुद्धे पर काम कर रहा है अब अदा सकती वो एक्जैक्टली कहा की पोटो ले रहा था? कि आद्मी काफी कुछ जानता है क्या जानता है वाईया? कि अर्विंद के बारे में झापता रहे था? आर्विंद when बस टाप से चड़ता था, उसी बस टौप पे उसका केसी कैसाध जभड़ा हुसता जब्लाद्या? किसके साथ? कौन तह वाद? नाम तो नहीं पता सर नहीं सर आज तो नहीं है जब यहां सावा था तो वागी बस में था कल तो था अजया तो यहां दो गाना ची तरीके से हाँ सर गुड़ अधाश नगर से सरोजी नगर के बीच वीडियो रेकारडिंग कर तो पता तो चले ही अरवेन इस चीज की पोड़ों की चला है सर बस्टोप पेज़ बंदे का अरवेन से जगणा हुआ था? सर स्केच को क्रिमिनल डेटावेश से मैच करके देखा लेकिन कोई भी मैच नहीं मिला सर सर यह देखे अदर्श नगर से सरोजी नगर के बीच की वीडियो रिकॉर्डिंग मिलके अरे, इसमें तो दूर-दूर तक से खाली जगा दिखाए दे रही है एक मिला, पॉस्कार? रिवाइन करके फिर से प्ले करें पर इसमें जूम करें निकोली ओयल कॉर्प्रेश्ण निकोली ओयल कॉर्प्रेश्ण इस कंपणी का मुद्द तो विनोथ की केस फाइल में था इसके खिलाफ उसने कोर्ट में केस फाइल किया था अंकर जब आर्विन की फाइल ले कराना यह देखो तेल कंपणीयों की दांदली तेल में मिलावट के खेल का परदा फाष् जब तरीके अपना कर तेल की दाम बढ़ाने इससे बड़ा आप निगोली ओल कॉर्परेशन का यह वो सकता है इस निगोली ओल कॉर्परेशन के ओफिस चलना पड़ेगा होने आप लोग और आप लोग की हिम्मत कैसे हुई बिना परमीशन के आप विनोद और अर्वन को तो भुले नहीं होगे देखे, हमारी कंपनी में सेक्रों लोग काम करते हैं अब हर एक कचेहरा और नाम तो हम याद नहीं रखते हैं जो बुराई के खिलाफ लिखने से, कभी नहीं डरा इन लोगों ने आपके कंपनी के खिलाफ आवास भी उठाई क्यूंकि आपके कंपनी तेल में मिलावट करने थे और गैर कानूनी धंक से तेल के दाम भढ़ाने की कोशिश करने देखिया, ऐसा कुछ भी नहीं है इस केस में कोट ने हमें पेगुना ठेरा है लेकिन सर, अर्विंद और विनोद का खून हो गया है क्या? आप मुझ पे शक कर रहे हैं? जी हाँ, आप शक के दाएरे में और गलती से भी ये शेयर चोड़के जाने की कोशिश मत करना इस्क्यूज में अर्विंद और विनोद के वारे में क्या जान था? सर, विनोद में कंपनी की धज्जियां ओडाती थी उसकी वज़ा से जगमोहन जी को काफी नुकसान था और वो तेल के दाम भी नहीं बढ़ा पाय थे एक बार तो वो भेस बदल के कंपनी में घुसाया था कंपनी के खिलब सुबूत इखट्टे करने के लिए लेकिन पकड़ा गया सर और फिर उसे उठा के बाहर फैक्टिया गया था इसे पहचानते है जर यह तो रोहन है सर हमारी कंपनी में ही काम करता है किसी ने तो विनोत को उठा के बाहर बैगा था रोहन इस रोहन से तो मिलना पड़ेगा नहीं रोहन, अवी तुम कही नहीं जाओगे वहन है प्रोहन? CID आतो आतो? आतो? अगर मैं तुमारी जगह होता ना तो यह स्कुन्ते मेरे हाथ पर काम चाते लेकिन मैंने कुछ खिया ही नहीं तुमें डरू कियो? तुमें डरू कियो? तुमें डरू कियो विनोद, विजारा मर गया पता है ना तुमें? इसे की मरने है जने से मुझे करना है एक महीने पहले तुम्हारा उससे जगड़ा हुआ था कंपनी में यह वो कंपनी के खिलाब कुछ सबुद हुन रहा था मेरे बॉस से कहने पर मैंने उसे कंपनी से भार करती है इसमें गलत के में और वो पत्रकार अर्विंद? उसके साथ भी तो तुम्हारा जगड़ा हुआ था वो भी कंपनी के बाल में कुछ निउस्पेपर में चाफने अबाला था मैरे से कंपनी की बियाफ मात्या नहीं कोशिश की थी अलिसे बात को लेकर उसके और मेरे बीच में जगड़ा हुए कि opnMr.P if उपपथर निओं इस याओ का से लोगा जातें क्या बोले तुम ने क्या का हमैने मैंने क्या काता सिफ सिर्प और वाल्यूम कम करने के लिए का हो था ना तुम्को परिशानियों ना तुम कहीं और जा kwestर बांट और यह है परिशानी तब ही तो बोला था ना बॉलियूम कम करने को तुम ही परिशानी हो ले ना तुम जाओ वहाँ पे तुम बॉलियूम कम नहीं कर सकती थी नहीं कर सकती हूँ देखो देखो तुम उसे बैज मत करो तुम कहीं और जाके बैठ जाओ नहीं बानोगी रखने हैं तो इस दिन अर्विन्थ की मौत हुई उस दिन तू उसी बस में था यह बता, जब विनोथ की मौत हुई तो तू कहा था? अब इस लिए दिलाने के लिये बता दू, उस दिन 23rd June था और सुबह का टाइम था, morning, जस्ट तू रिमाइंड you यहां मैं कमपनी मही था, फोर टाइम कर रहा था चीक है, देखते हैं कि तु कितना सच बोल रहा है और कितना जूट हलो, हलो सेरी, क्या? ओके, क्या वा सर, पाशन रोट पे एक और खूँड़ पाशन रोट पे एक और खूँड़ पाशन रोट, मन्जीत के आत्पा सर सर, इसका नाम गीता है, इसने अपनी साथ वाली पैसेंजर मीरा पे हमला किया और फिर खुदी मर गए अजीब बात अश्या, पिछले दोनों केसे में अरविंद और विनोथ की मौत एक्सिडेंट से हुई, फिर इस केस में अपनी आप कैसे मर गई थी? सर, सर मेरे को होश आगा से डॉक्टर, क्या हम से कुछ सवाल पूछ सकते हैं? जी ठैंक यू, मीरा जी, सिर्व एक दो सवाल, क्या आप गीता को पेले से जानती थी? नहीं सर, आज पहली बारी मिलेते हम लोग, पता ने चोटी सी बात पे ऐसे भड़क गई वाकई ही चौकाने वाली बात, आप प्लीज याद करने के कोशिश कीजिए आपको कुछ भी ऐसा याद आ रहा है, कुछ अनोखा, कुछ डिफरेंट हाँ सर, उसकी आखों में वो वैशिपन, इससे खुद की ओपर कोई कंट्रोल ही नहीं है उसका शुक्या, थैंक्यू सो माँ शुक्तर साथ, आपे ने ले जा सकते, थैंक्यू ओके सर सर, समझ भी नहीं आ रहा है, ऐसा क्या हो गया था जिसकी वज़े से विनो, अरविंद और गीता तीनों अपने आप पे से कंट्रोल खो बैठ है यही दोश्या, कुछ तो ऐसा है जो हमारे हाथ नहीं लग नहीं लग नहीं चला भाहा, brain haemorrhage brain haemorrhage, कमाल, इसबार तो गीता को कोई टककर नहीं लगी किसी भी दुरगट्ना में कोई छोट नहीं लगी फिर अचानक ऐसा brain haemorrhage टा को भी kidney infection था तहले हमने सोचा कि kidney की नसों का कोई मामूली से infection हुआ लेकिन बाद में जब अच्छी तरह से जाच की तो पता चला कि ये इंफेक्शन किड्नी की नसों से होता हुआ दिमाग की नसों तक पहुँच गया है डॉक्टर साब ऐसे किसी भी इंफेक्शन से किसी को ब्रेन हम्रिज कैसे हो सकता है वो सकता है, ब्रेन अम्रेज वो सकता है किड्नी के इनफेक्शन की पेशेंट को एक खास किस्म की दवाई दी जाती है एरगेटो माईसी और अगर ये दवाई उस पेशेंट को बहुत ज्यादा मात्रा में दे दी जाए तो दिमाग की नसे पदली हो जाती है, थिन हो जाती है मतला सिंपल शब्दों में कहा जाए तो दिमाग कमजोर हो जाता है और कुछ खास रियाक्शन्स पर दिमाग की कमजोर नसे फट सकती है और इसी लिए ऐसे पेशेंट का दिमाग अचानक बदल सकता है किसी सरासी बात पर उसका स्वभाव अचानक बदल जाएगा तो ये वजा है अर्विंद और गीता के मरने से पहले यूँ खुंखार हो जाने की कोई तो है जिसने उन्हें वो दवाई दी वो भी जादा मात्रा में ताकि इंके दिमाग किना से फढ़ जाएं और ये दोनों मड़ जाएं और ऐसा वो इनसान वो शक्स हो कौन सकता है कोई डॉक्टर या फिर मेडिकल शॉक सर ये ही वो दुकान है जहां पर एरगेटो माइसन नाम की दवाई मिलती है कहिए सर क्या चाहिए हम लोग सियाएडी से आप से कुछ जानकारी चाहिए सियाएडी क्या जानकारी चाहिए सर तीन लोगों की मौध हुई है जिने आपकी दुकान से गलत दवा दी गई थी क्या सर हम कभी किसी को गलत दवा क्यों देंगे देखिया हमारे पास सबूत है आपने एर्गेटो माइसन 10% नाम की दवाई तीन लोगों को बेची थे विनोध अर्विंद और कीता सर मैं चेक करके बताता हूं आप लोग अंदर रहिए यह देखिए सर इन तीनों को एर्गेटो माइसन 2% बिचा गया है नाकि 10% लेकिन हमारे पास फॉरेंसिक सबूत है कि उन्हें अर्गेटो माइसन 10% दिया गया है सच तो यह है कि आपने दवाई बेची 10% की और बिल बनाया 2% का मैडम हम ऐसा क्यों करेंगे ना तो हम करप्ठ हैं और ना बेमान वो भी बता चल जाएगा यह बताईए कि पिछले दो महीने में अर्गेटो माइसन 10% का कितना स्टॉक था आपके बास सर एक्चुली यह दवा कम बिखती है इसलिए हमने इसकी 20 बोटल मंगई थी और बेची कितनी सर आट बोटल तो आपने बीस मंगवाई उसमें से आट बेच थी उस हिसाब से आपके पास बारा और बोटल्स हो जी सर राइट जी सर का रखते हैं अपनी यह दवा आईए सर दिखाता हूं सर यह तो नौई बोटल है जी नौँ बोटल्स है अब सर यह बताएए कि बाकी की तीन बोटल्स का गई शर मुझे नहीं पता क्योंकि काउंटर सुदांशु समालता है वो दो दिन से नहीं आ रहा है और मेरा फॉन भी नहीं उठा रहा है सर इसलिए में यह यह बैठता हू सुदांशु कौने यह बैठता है मेरे यह काम करता है सर इसका नंबर और अडर्स दीचू मझे जी सर जी डॉक्टर साब जी बता चल गया है उन तीनों को यही दवा दी गई थी और इतना ही नहीं इसको फिरामिन नाम के सॉल्ट का इंजेक्शन भी दिया गया था जिससे इस दवाई कासर काफी तेज हो जाता है जिससे दिमाग के नसे एकदम पतली हो जाती है फट जाती है और दिमाग में ब्लीडिंग शुरू हो जाता है उसी वक्त जब खुनी चाहता हो और डॉक्टर साब इन सारी चीजों को होने में तक्रीबन कितना वक्त लगा होगा ज्यादा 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 पांट से साथ मिनट परस ओके डॉक्टर साब थांक्यू हमें बस यह पता क और यहादा ज्यादा सब वापस ले आएंगे तो तुम कहां बैठे थे सर में यहां बैठा था बैठो यहां पर अब बताओ अर्विंद कहां बैठा था क्या कर रहा था और उसके साथ कौन था सर में यहां बैठा वा था और अर्विंद वहां पर बैठा हुआ था वहाँ खिर्की के पास हाँ जी सर में जादा कुछ भी नहीं जानता सर मैं कह रहा हूं आपसे सर मैं बता हूं हाँ बोलो उस दिन ये बच्चे अर्विन की आगे वाली सीट पे बैठके फोटो निकाल रहे थे ये बच्चे आप हमें वो पिक्चर दे सकते हैं जो दो दिन पर आपने इसी रास्ते पर खीची थी मैंने खीची थी आप देख सकते हैं ये वीडियो भी आप ही ने शूट किया है आप हमें ये वीडियो रिकॉर्डिंग दे सकते हैं जी सर थैंक्यू देखो सर, काफी देड़ से कुछ अरकत कर रहे हैं सर, ये तो बस से उतर गया, गटना वाली जगह से दो स्टॉप पहली? लेकिन इतना सा में काफी है इस फिरामिन सॉल्ट को अर्विंद के शरीर में असर दिखाने के लिए एक मिन पंकरश, रिवाइन करके फिर से प्लेगा कोई छोटा सा डार्ट या कोई नुकीडी चीज मारी उसने अर्विंद की तरफ जो उसके शरीर में चुप करी और चला गया वो सॉल्ट अर्विंद की पॉटी में है हेलो क्या? ठीक है, थैंक्स उस केमिकल फैक्टर का पता सेल गया है, जहांपे यह फिरामिन सॉल्ट पनाया जाता है नाम के उसका प्टी का जी सर, सिर्फ हुमारी कंपणी बनाती है फिरामिन सॉल्ट इसका इस्तमाल दवाईयों में किया जाता है सर क्या आप यह बता सकते हैं कि यह फिरामिन सॉल्ट आपने किन-किन लोगों को बेचा था? एक मिर्ट, चेक करके बताता हूँ पिष्ले दो मेने मेने तीस लोगों को बेचाई है इनको देखिए क्या वो तीस कस्टमर्स में से यह भी एक्थ है? आपके पस? यह को है, क्या हम भी है से एक मिर्ट ढता होगा जसर रहे है उसका फोननबर और आड्रिस नापकी कभी मनोज से फोन पर पात हुई है? हुनी है तो फिर आप फोननमबर ही फीजी क्यूकि एड्रिस तो उसने गलत ही दिया होगा और इस फोन नमबर के जरीए, हम उसका अस्की अड्रिस पता कर लेंगे. अच्छे दिन आने वाले हैं, दोस्तों. अपना बास बड़ा दिलवाला है. कुछी दिनों में हम सब करोड़पती हो जाएंगे. एक बात अच्छी तरह से सुन्ले मनुष्, अगर मेरे हिस्से में से कोई घपला हुआ ना, तुम्हें किसी को नई छोड़एंगे. अरे, कुछ नहीं होगा, अपना बास जबान का बड़ा पक्का हैं. अज़ खेल! से, इनमबड यहींदे प्रेशों. करन, जाएंगे. मनुष्, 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 आके खोड़। मनुष्, कौन था इस प्लान के पीछे, जल्दी बोड़। यह प्लान सब… किसका प्लान था ही है? मनुष् मनुष्, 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 मनुष् की बोड़ी चेक करें. यह लोगें, आपे ज़रूर कोई ना कोई सुराग छोड़ के गए होंगे. टूनते हैं. पंकाज, मनुष् की बोड़ी चेक करें. सार्र! या, शिता. सार्र, किसी कंपनी के पेपर्स मिले हैं? कंपनी के… ग्लू लाइन? यह किसकी कंपनी हो सकती है? देखते हैं. यह क्या? जमीन के काखजात? यह जमीन तो… जगमोहन के नाम पर है. सार्र, हमारे केस से जगमोहन की जमीन का क्या संबंध हो सकता है? सार्र! वो तो भाग गया! सार्र! आवादर! सार्र, इसके जेब से फोन मिला सार्र. लास मेसेज एक बॉस का है. उसने काया कि पांच बुचे रच्णा बिल्डिंग पर मिलना. अब तो पता का नहीं होगा यह बॉसा खेर. है कौन? आईए, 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 जगमोहन साफ. अपना इनाटा का बन कीजे. क्योंकि हम आपके सारे राज जान चुके हैं. C.I.D.? तर लगता है आपको हमारे बारे में कुछ गलत फैमी हो रही है. गलत फैमी नहीं. साही फैमी. हम आपके पाशान रूट वाली जमीन और ब्लू लाइन रियल एस्टेट कंपनी के बारे में सब कुछ जान चुके हैं. सब कुछ. तर हमारी तो कोई ऐसी कंपनी नहीं है? आपकी कंपनी नहीं है मतला? तो तो पर आप यहां क्या गर रहे हैं? आपसे दौम बाद में बाद करते हैं. एले जरा इन लोगों से निपट ले हैं. क्याद कि बाद हे खैंक खैंक ़ैंक बाद कि अङ्य बाद कर रहे हैं. लोगों को ज्यादा पावर के इंजेक्शन दिये थे ना तुम्हें? अब तुझे पदा चलेगा असली पावर क्या होती है? समीन जहिए ना? मैं देता हूँ तुझे सस्ते में इससे पहले कि हम तुझे और तकलीव दें सच भूलकर तुम अपनी तकलीव कम कर सकते हो अलो! डूलाइन कंस्ट्रक्शन्स मेरी ही कंपनी है से फर्जी कंपनी इसका कोई रिकॉर्ड नहीं है इसका से फेक मकसद है जगमोहन के जमीन किसी तरीके से हड़ा पना है हाँ सर मैने करजा लेकर उस जगह पर बहुत पैसे खर्च के डेवलप करने में लेकिन इन लोगों की डरावनी अफवाहों की वज़े से कोई भी उस जगह कुछ बनवाना नहीं चाहता नहीं कोई अपना बिजनेश शुरू करना चाहता है मन्जीत की आत्मा की अफवाह वसरूर पे खून करने शुरू कर दिया और बली का बक्रा बनाया विनोद अर्विन बरगीता को हाँ क्योंकि विनोद और अर्विन जगमोहन के तेल के मामले से जुड़े हुए थे मैंने सोचा अगर रास फाश भी हो गया तो तो सारा शक जगमोहन पर ही जाएगा और फिर जब जब जगमोहन बरबाद हो जाए तब तुम उसकी उस जगह को बड़ी असानी से कम दामों पर हडब सको निर्दोश लोगों के दिमाग की नस फाड़ के कून करवाया तुम लोगों ने अब भासी के इंतजार में तुम्हारे दिमाग की नस न भट जाए यह दुआ करना अ पुझ पुझ मुझे तमसे बात करनी है अकेले में पुझ माँ बात कुछ ऐसी है कि मैं सर्क मुम इठा किजिए हाँजर अभी लेलो किसमोची में क्रेया और सिद्धारता की शादी पक्की हो गई हाँ अरे सब लोग लट्डू लेलो लट्डू लेलो लट्डू लेलो थाँ लट्डू लेलो यह बात लट्ड़ अर्या और तुम्हें भी श्रिया है अच्छा सर वो मैं बताया था आपको अपने सपनों के दुलहन के बारे में कौफ है करके अब यह हमें प्रोटेक्ट करेंगे तुम्हें बहुत सेवी फैसला लिया इस धार थे श्रिया तुम्हें हमेशा खुछ श्रकेगी अच्छा शर आप वो बता रहे थे ना अपके सपनों गी मलीका तुम्हें अपने प्यार का इस्जार कहा किनी करा अंस से सच्छ में और कभी वक्ती नहीं मिला बताने का तो तुरंट जाओ, अभी के अभी को, क्योंकि इस काम में देर नहीं करते हैं, वनना दिल के बाद दिल में रह जाती है नहीं सिदार था, शायद काफे देर हो चुकी है आपको अभी तुरंट जाना चाहिए, वरना बाद में बहुत पश्तावा होता है एक इक इए, हलो, अरे, थैंक्स, थैंक्स, नेक्स मन्त आना जरूरा, यह हाँ, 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 अरे, हाँ, इसे दिल को, आप लोग को समझाता हूं, समझने और समझाने का वक खतम हो गया अभी जी खतम हो गया अभी जी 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 कि खतम है कर दो!